सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार। कोटा यूनिवर्सिटी में अध्ययनरत सभी स्टूडेंट्स के लिए सुप्रभात। और बेटा इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आप लोगों की एग्ज़ाम फ़ीस के ऊपर। और चूँकि एग्ज़ाम फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं तो एग्ज़ाम फ़ीस और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स किस किस क्लास में लगेंगे इसको लेकर के ये पूरा वीडियो रहेगा। और कब से कब तक आप लोग फॉर्म जमा करा पाओगे, तिथियाँ मैंने पिछले वीडियो में शेयर कर ही दी, तो बार बार में रिपीट करने की आवश्यकता नहीं है। और ध्यान रहे ये जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो प्राइवेट रेगुलर सारे बच्चों के लिए है, तो इसको लेकर के कोई कन्फ्यूज़न जो है आप लोग क्रिएट नहीं करें। प्राइवेट और रेगुलर दोनों ही प्रकार के जो स्टूडेंट्स हैं उनको ये भरने हैं फॉर्म, और सेमेस्टर वगैरह सबके। और तिथियां जो है पिछले वीडियो में दे रखी हैं, तो मेरे सामने हर वीडियो में उनको शेयर करना ज़रूरी नहीं है। ये मेरे पास फ़ीस का एक शेड्यूल जो है 2022 का है, संभवतया इसमें कोई चेंज नहीं होगा, और होगा तो आप लोगों के साथ साझा कर दिया जाएगा। ध्यान रहे ये जो फीस जो स्ट्रक्चर में जो ये जो स्टार बना हुआ है इसका मतलब ये है कि इनके अलावा भी कुछ फीस लगती है जो मैं इस वीडियो के आखिर में बता दूंगा आप लोगों को। जो बड़ी क्लासेज है उनके साथ मैं शुरू कर रहा हूँ। B A B S C B com first year और सेकेंड ईयर की फ़ीस क्या है, तो तेरह सौ बीस, सोलह सौ और तेईस सौ चालीस। तो रेगुलर की तेरह सौ बीस है, एक्स की सोलह सौ है, नॉन कॉलेजिएट यानी प्राइवेट की तेईस सौ चालीस है। अच्छा, एक चीज़ और मैं इसी वीडियो में साझा करूंगा कि इस बार जो है एग्ज़ाम फॉर्म सभी बच्चों के जमा होंगे, जो भी एग्ज़ाम फॉर्म भरेंगे, private, regular, M A, M S C, M com, previous, final, first year, second year, third year, सारे बच्चों के एग्ज़ाम फॉर्म जमा होंगे। तो इसको लेकर के बार बार में आप लोग पूछे नहीं। अच्छा, सप्लीमेंट्री वाले बच्चे बहुत बार पूछ रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं कि सप्लीमेंट्री जिन बच्चों की आई है उनके एग्ज़ाम फॉर्म की का शेड्यूल जो है थोड़े दिनों बाद आएगा, तो वो भी आप लोगों के साथ साझा कर देंगे। और रिजल्ट जो है सप्लीमेंट्री का वो संभवतया इस महीने में या फिर फरवरी के फर्स्ट वीक तक आ जाएगा, तो उसको लेकर के भी ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अच्छा, B A B S C B com part first, ये एक अलग जो करियर ओरिएंटेड सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं, मेरे सामने इसमें बहुत ज़्यादा बच्चे नहीं होते हैं, इसको छोड़ते हैं। इसमें थर्ड ईयर की जो फीस है ना, ये आपको ध्यान रखनी है। ये बी ए पार्ट थर्ड की, B A B S C part third की जो फीस है वो उन्नीस सौ, बाईस सौ और प्राइवेट बच्चों की तीन हज़ार सत्तर है। ध्यान रहे इसमें कुछ फीस और ऐड होगी जो नीचे मैं आपको बता दूंगा, लगभग तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपये और एक्स्ट्रा लगेंगे। आ, कुछ फीस है। और फर्स्ट ईयर वाले बच्चों के लिए दो सौ रुपये की एनरोलमेंट फ़ीस भी रहेगी, वो अलग से रहेगी, वो भी नीचे मेंशन रहेगी। M A M S C M com की यदि हम बात करें तो M A M S C M com previous की फ़ीस ये है, प्राइवेट रेगुलर और सॉरी रेगुलर एक्स और प्राइवेट की। इसी प्रकार से M S C M com final year की है ये।
और इसके बाद ये ऑर्डिनेंस वाले बच्चों की है, बीपीएड की है, बीपीएड फर्स्ट सेकंड। अच्छा, सेमेस्टर वाले बच्चे थोड़ा सा ध्यान रखें, ये बीपीएड की, बी फार्मा की, ये आप लोग यहाँ से देख सकते हो। बीएड की भी यहाँ पर दे रखी है। बीएड में चूँकि प्राइवेट नहीं होता है तो वो कॉलम खाली है। BEd first year, second year, MEd, फिर बीए बीएड की, बीएड एमएड की, फिर स्पेशल बीएड की, ये इसमें आप लोग ये कॉलम देख सकते हो। फिर इसके बाद सेमेस्टर्स, इसके बाद BBA, BCA, BSc, IT, biotech और माइक्रोबायोलॉजी, फिर all PG semesters MCA को छोड़ करके। और पीजी जो सेमेस्टर्स हैं उनकी फ़ीस बहुत ज़्यादा नहीं है, आप यहाँ पर देख पा रहे हो सत्रह सौ साठ रुपये है। और ये सिर्फ रेगुलर वाले बच्चों के लिए है, तो ये आप लोग देख लो। इसके अलावा एमसीए की फ़ीस थोड़ी सी अलग, ये अलग दे रखी है, ये आप देख देख पा रहे होंगे। बीएससी ऑनर्स की दे रखी है, एमफिल अभी होता नहीं है, सप्लीमेंट्री का फ़िलहाल कोई लेना देना नहीं है। अब हम लोग आते हैं कि आगे किस प्रकार से चला जाए। देखिए, यदि किसी स्टूडेंट्स की पोसो है या पहले की क्लास का कोई पेपर ड्यू है और वो यदि इसके साथ होगा, ख़ासतौर पे ये कंपलसरी सब्जेक्ट की बात हो रही है, तो साढ़े तीन सौ रुपये उन बच्चों के एक्स्ट्रा लगेंगे। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो ड्यू पेपर के, ड्यू पेपर के पर सब्जेक्ट या पर पेपर। और कैंडिडेट जो है ये नोट कर ले, यदि आप लोग राजस्थान बोर्ड के अलावा हो तो आपके एनरोलमेंट की जो है दो सौ रुपये फ़ीस लगेगी। वो एनरोलमेंट फ़ीस यहाँ से अलग से मेंशन की गई है। ये देखिए, मैं जो ऊपर बता रहा था ना कि ये फ़ीस एक्स्ट्रा लगेगी, तो ये जो डेढ़ सौ और पचहत्तर यानी ये दो सौ पच्चीस रुपये है ना, ये तो सभी बच्चों के एक्स्ट्रा लगेंगे। और फर्स्ट ईयर में इसमें दो सौ और जोड़ लो क्योंकि एनरोलमेंट फ़ीस है। यदि आप किसी दूसरी यूनिवर्सिटी से आए हो तो भी आपके ये लगेंगे। और इसके अतिरिक्त एक चीज़ और मैं आपको साझा कर दूं, वो ये कि देखिए इतना सब हो गया दो सौ पच्चीस, दो सौ, कॉलेज में प्राइवेट बच्चों के साथ विकास भी जो डेवलपमेंट फ़ीस है वो अलग लगती है। डेवलपमेंट फ़ीस, तो डेवलपमेंट फ़ीस जो है, जैसे हमारे government arts girls college Kota में ये hundred rupee sorry two hundred है, जे डी बी साइंस में कुछ ज़्यादा है, बॉयज़ कॉलेज का मुझे आइडिया नहीं, तो सारी कॉलेजों में अलग अलग होती है। प्राइवेट बच्चों से ये सबसे ली जाएगी, तो ये प्राइवेट बच्चों बच्चे अपने साथ जो है सौ दो सौ पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा रख के लाएंगे जब फॉर्म जमा कराएंगे। अच्छा, फॉर्म सभी बच्चों के जमा होंगे। अब मैं इसके साथ आप लोगों के साथ साझा कर देता हूँ कि फॉर्म के साथ साथ क्या क्या चीज़ें जमा होंगी। इसी दरमियान मैं सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा कि बेटा आप अपने साथियों के साथ साझा ज़रूर कर देना इस पूरे वीडियो को। देखिए, मैं पहले जो है फर्स्ट ईयर वाले बच्चों को बता देता हूँ। देखो, फर्स्ट ईयर के भी फॉर्म जमा होंगे, सेकेंड ईयर के भी होंगे, थर्ड ईयर के भी होंगे, प्राइवेट रेगुलर सबके होंगे, अपने परीक्षा केंद्र पर होंगे। अब मैं डॉक्यूमेंट्स बता देता हूँ। डॉक्यूमेंट्स, सबसे पहले फर्स्ट ईयर, तो फर्स्ट ईयर वाले बच्चे लाएंगे टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट। अब लगाओ मत, लेकिन आधार कार्ड साथ में रखो, क्योंकि वो पूछा जा सकता है। माइग्रेशन यदि आप राजस्थान बोर्ड के अलावा हो तो C B, C B S E board से माइग्रेशन ओरिजिनल लगेगा और दूसरे बोर्ड से भी माइग्रेशन ओरिजिनल लगेगा, राजस्थान बोर्ड वाले जेरोक्स लगाएंगे, ठीक है। ये तो फर्स्ट ईयर। इसके साथ फॉर्म जो ई मित्र वाला आपको देगा, इसके साथ फीस की रसीद आपको ई मित्र वाला देगा, और जहाँ जहाँ साइन के स्थान दे रखे हैं वहाँ साइन। इसमें university copy, student copy, computer copy आपको तीन कॉपी मिलेंगी, और एनरोलमेंट फॉर्म फर्स्ट ईयर वाले बच्चों को अलग से मिलेगा। तो सीक्वेंस से आप लोग सेट करके लाओगे और सब्जेक्ट ढंग से भरोगे, ठीक है। और ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप ओरिजिनल लाओगे, जेरोक्स भी लाओगे, ओरिजिनल आपको वापस कर देंगे और जेरोक्स आपकी लग जाएगी। ये तो रहा फर्स्ट ईयर का। अब हम लोग सेकेंड ईयर की बात करें। देखिए, सेकेंड ईयर वाले बच्चों को फर्स्ट ईयर की मार्कशीट लगानी है और फॉर्म और फीस। थर्ड ईयर वाले बच्चों को फर्स्ट एंड सेकंड की लगानी है, पूरा फॉर्म देना है और फीस की रिसिप्ट देनी है, ठीक है। आधार सारे बच्चे लेकर के आएंगे और रेगुलर स्टूडेंट्स जो हैं, सभी रेगुलर स्टूडेंट्स जो मेरी कॉलेज के हैं वो अपना वोटर आईडी कार्ड भी साथ में लाएंगे। वोटर आईडी जिसे हम नोट करवाएंगे इस बार कि आपका फॉर्म के ऊपर कि वोटर आईडी नंबर क्या है, वो हमारे खुद के लिए है, कॉलेज के रिकॉर्ड के लिए कि आप जो है आपका वोटर आईडी बना या नहीं बना। अच्छा, एमए प्रीवियस वाले बच्चे जो रेगुलर हैं, मैं पहले रेगुलर बच्चों की बात कर लेता हूँ। प्रीवियस रेगुलर, तो प्रीवियस जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनको first year, second year, third year की मार्कशीट, फॉर्म, और यदि आप दूसरी यूनिवर्सिटी से B A, B S C, B com करके आए, M S C, M S C, M com तीनों की बात है, ये खाली एम ए की नहीं है, तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप अपने साथ रखोगे। प्राइवेट बच्चे जो हैं उनको भी यही डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनको मैं आप लोगों के साथ साझा करने वाला था, और मेरे सामने इसमें सारी चीज़ें आ गई हैं, आपके प्राइवेट रेगुलर सारे बच्चों की फ़ीस, और मैंने पहले ही बता दिया है कि आप लोग जो है प्राइवेट जो स्टूडेंट्स हैं वो पहले ही फॉर्म भर दें प्राइवेट वाले, क्योंकि आपको एग्ज़ाम सेंटर मिलने में प्रॉब्लम आएगी, परीक्षा केंद्र जो है फिर दूर मिलेगा, और मैं नहीं चाहता कि आप लोगों के परीक्षा केंद्र में कोई इशू आए, तो आप लोग फटाफट अपना जो फॉर्म है उसे जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दें। और जो अंतिम क्षणों में जो रस आता है या, या जो बहुत भीड़ बढ़ती है उससे बचें। फॉर्म जो है मंडे से जमा होना प्रारंभ होंगे, क्योंकि आज की छुट्टी है, संडे की छुट्टी है, फिर मंडे से शुरू होंगे। आ, मैं आपसे अपील करूंगा कि आप शुरुआती दो चार दिन जो है कॉलेज में परेशान नहीं हो, आराम आराम से, चूँकि बीस तक जमा होंगे तो आप लोग आराम से रिलैक्स के साथ आएँ, बहुत हड़बड़ आने की आवश्यकता नहीं है। आप सभी को मेरी तरफ से शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट और good luck. Thank you so much.